एक पैंतीसवां अध्याय जिस, जिसका शीर्षकी भूमिका विकल्प दिया गया है, उसके भी प्रमुख प्रसंग हम ले लेते हैं। विन्यासम भूमिकानां च संप्रवक्ष्यामि नाटके, यादृशो यस्य कर्तव्यो विन्यासो भूमिकास्वित भूमिकास्वथ। जिस पात्र के लिए जैसी भूमिका होनी चाहिए, यह बाईसवें अध्याय में भी कुछ बताया गया, छब्बीसवें में भी, और यहाँ पर विशेष रूप से भूमिका विन्यास बताएँगे। ये नाट्याचार्य की दृष्टि से बता रहे हैं। शायद एक विषय इसमें अंत में और छूटता है। पैंतीसवें अध्याय में बहुत ही महत्वपूर्ण है और कितना बड़ा दायरा है नाट्यशास्त्र का, कोई विषय उन्होंने छोड़ा नहीं है भरत मुनि ने। इस अध्याय में वे नाट्य दल, जिसको रेपर्टरी कहते हैं, उसका स्वरूप बताते हैं कि उसमें कौन-कौन से लोग होने चाहिए और कैसे व्यवस्था जो नाटक करने वाले थे उनकी मंडलियाँ कैसी होती थीं, क्या कैसी व्यवस्था उनमें होती थी, इसको जानने के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण है। तो उसमें नट तो होते ही हैं, भरत लंबी सूची उन्होंने दी है, विदूषक का अभिनय करने वाला एक विशेष ही अभिनेता होता है। यह अभी भी रासलीला रामलीला इनकी मंडलियों में अभी तक होता ही था कि जो मन सखा या विदूषक का अभिनय करेगा वह एक अलग अभिनेता निर्धारित है, क्योंकि वो जानता है उसकी भूमिका बहुत आसान नहीं है, हंसाना बहुत आसान नहीं है लोगों को, और विदूषक की भूमिका कई बार सबसे कठिन हुआ करती है। तो ये विदूषक की भूमिका करने वाला विशेष नट ही छांट करके मंडली में रख लेते थे। और एक तूर लंबा सुशिर वाद्य है, शहनाई जैसा, उसको बजाने वाला, बहुत तेज आवाज़ में जहाँ उसको बजाने की ज़रूरत पड़े उसको बजाने वाला चाहिए। नांदी करने वाला, नांदी भी पाठ मिलता है, वादी पाठ मिलता है, वो नांदी श्लोक गाने वाला एक चाहिए। और सूत्रधार का अभिनय करने वाला, प्राय यह भी भरत मुनि बताते हैं कि नाट्याचार्य जो सारे मंडली को सिखाने वाला बड़ा आचार्य है, ज्ञानी है, वह अलग है। सूत्रधार की भूमिका वह प्रस्तावना करने के लिए अप, अपने ही नाट्य दल में से किसी को दे देता है। सूत्रधार की भूमिका करने वाला उसमें है, और नायक प्रधान पात्र की भूमिका करने वाला, और कुछ कारीगर भी उसमें रहने चाहिए, मुकुट बनाने वाला, आभरण बनाने वाला, माला बनाने वाला, और लकड़ी का काम जानने वाला, कारू और गीत संगीत गाना बजाना जानने वाले, ये सारे उसमें कलाकार, शिल्पी ये भी होने चाहिए। इस तरह से ये बीसवें श्लोक से पैंतीसवें अध्याय में ये विस्तार से निरूपण भरत मुनि ने किया है। सबके लक्षण बताए हैं। जो तूर्य सारे वाद्यों को अच्छी तरह बजा लेता है बजा लेता हो वह तौरिक है।
और अभिनेता तो वह है जो सारे रसभाव के अनुसार नाटक अच्छी तरह से कर देता है। इस प्रकार से और जो मंगल श्लोक अच्छे गाता है वह वादी या नांदी भी उसके लिए कहीं कहीं नाम मिलता है। संस्कृत और प्राकृत की गाथाएँ गा लेता है, उसको भी नांदी कहा है। इस प्रकार से सूत्रधार जो कि सारे सूत्र अपने हाथ में रखता है, निगरानी भी रखता है, प्रस्तावना में भी सूत्रधार का अभिनय वह करता है, ऐसा अभिनेता उसको सूत्रधार कहा जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण उल्लेख इसमें नाट्यकर का है। नाट्यकार से आशय लगता है, जो स्क्रिप्ट लिख करके देता है। कोई महान रचना है लेकिन उसको खेलने के लिए उसके आधार पर फिर हम रंगमंच के लिए अपना एक अलग आलेख बनाते हैं। तो ऐसा एक लेखक भी चाहिए जो उसको जहाँ संक्षेप करना हो संक्षेप कर दे, उसके आधार पर नाट्यालेख तैयार करके दे। तो इकतीसवें श्लोक में उसको बताया है। इस प्रकार से कितने नाट्य मंडली के सदस्य हो सकते हैं उनको बताया और उनकी योग्यताएँ कैसी हों ये भी बताया कि मुकुट जानने वाला कैसा होने चा, होना चाहिए, उसको क्या क्या जानना चाहिए। और महिलाएँ कुछ होनी चाहिए नाट्य मंडली में जो नृत्य जाने, लय ताल वगैरह जाने, उसको नाटकीया कहा है। इस प्रकार से आभरण बनाने वाला, माल माला बनाने वाला, इन सब की भी योग्यताएँ बताई और आहार अभिनय से इसको मिलाकर के फिर पढ़ना चाहिए। आहार अभिनय में कितनी प्रकार की मालाएँ बताई हैं, कितने प्रकार के मुकुट बताए हैं, कितने प्रकार के आभूषण अलग अलग बताए हैं, उन सबको बनाना, उनकी सबके जो भेद आहार अभिनय आहार अभिनय वाले अध्याय में इक्कीसवें अध्याय में बताए बताए हैं, उन सबको, उन सब के आचार्य ये लोग हैं, उन सब के विशेषज्ञ ये हैं, ऐसे लोगों को भी नटमंडली में स्थान देना पड़ेगा। ये प्राचीन काल की नट नटमंडली भरत मुनि बता रहे हैं। और एक उसमें चित्रकार भी होना चाहिए, जहाँ चित्र बनाने की आवश्यकता है, पट्टी लाई जाती है, दो लोग हाथ में पकड़ पकड़ करके दो पात्र ला रहे हैं प्रवेश दिखाने के लिए, उस पट्टी पर चित्रित पट्टी का भी उल्लेख आता है। भवभूति ने चित्र जवनिका कहा है, तो चित्र जवनिका उसके ऊपर चित्र बने हुए हैं, तो अलग अलग तरह के चित्र भी बनाए जा सकते हैं, उसके लिए एक चित्रकार भी उस मंडली में होना चाहिए। यह सैंतीसवें श्लोक में बताया है। और एक रजक होना चाहिए, रंगरेज जो कपड़ों को जहाँ रंगने की आवश्यकता हो, उसको रंगों की जानकारी हो, वह कपड़ों का रंग विन्यास कर सके। इस प्रकार से कुशी लव और अन्य इसमें कलाकार कई तरह के नट मंडली में होते हैं। यह बाईसवें, छब्बीसवें और पैंतीसवें अध्यायों के आधार पर भूमिका विन्यास, भूमिका के प्रकार, किस पात्र को, किस अभिनेता को कैसी भूमिका देनी चाहिए, यह विचार हमने किया। और अंत में जो विषय इसमें बताया गया है, वह रंगमंडल, नटमंडली का गठन और उसमें कितने कितने तरह के लोग हो सकते हैं, इस पर विचार किया।